seafood में Prawns मेरा सबसे ज़्यादा फेवरेट है, इसलिए मैं इसको हमेशा ना अलग अलग तरीके से बनाते रहती हूँ। आज जो मैं recipe आपके साथ शेयर करूँगी hot and spicy prawns masala की, बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी बनती है और बहुत ही झटपट तैयार होती है। Prawns Masala बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 600 ग्राम Prawns ले लिया है। इसको मैंने पानी में डिप करके रखा है। काफ़ी बड़े साइज़ के Prawns है। अगर आप हथेली में लेंगे ना तो इस तरीके से देखिए, ये एक हथेली के साइज़ का एक Prawns है। चाहो तो बड़ा साइज़ वाला भी ले सकते हो, उससे भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती recipe. सबसे पहले हम Prawns को कट एंड क्लीन करेंगे। इसके जो ऊपर का शेल वगैरह है ना, इसको निकाल लेंगे। इसके वेन्स वगैरह को निकाल कर अच्छी तरीके से हमें इसको साफ़ कर लेना है, धोकर तैयार कर लेना है। यहाँ पे मैंने Prawns को अच्छी तरीके से पानी से धो लिया है, गंदगी वगैरह बिल्कुल साफ़ कर लिया है। यहाँ पे हम Prawns को पहले से फ्राई नहीं करेंगे। आज की इस recipe को आप बिल्कुल डिट्टो बनाना, बहुत ही टेस्टी बनती है। यहाँ पे मैंने कुछ ले लिया है Masala, हम इसी से Masala तैयार करेंगे। यहाँ लिया है मैंने दो छोटे चम्मच खड़ा धनिया, एक छोटा चम्मच सौंफ, थोड़ा सा मैंने यहाँ पे काली मिर्च लिया है, लगभग आधा छोटा चम्मच जितना, या फिर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच जीरा, यहाँ पर मैंने ले लिया है तीन से चार सूखे लाल मिर्च, इसको तोड़ लिया है और इसके अंदर का बीज मैंने निकाल लिया है। बीज के साथ नहीं बनाना है इस मसाले को, वरना बहुत ज़्यादा तीखा Spicy हो जाएगा। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा मेथी दाना भी लिया है, एक चौथाई छोटा चम्मच, और एक छोटा चम्मच पॉपी सीड्स यानी कि पोस्तो लिया है, खसखस लिया है। सबसे पहले हम कढ़ाई गरम करेंगे और इस मसाले को हम थोड़ा सा भून कर निकाल लेंगे। जलने नहीं देना है, लगभग दो मिनट हल्का सा हमें इसको ड्राई Roast करना है। दो मिनट में ही अच्छी सी खुशबू आने लग गई है और Masala हमारा हल्का सा Roast हो गया है। इसको हम निकालेंगे डायरेक्टली मिक्सी के जार में और थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और उसके बाद इसको पीस कर हमें इसका पाउडर तैयार करना है। तो लो, यहाँ पे मैंने Masala को पीस कर तैयार कर लिया है। ये जो हमने Roast करके Masala तैयार किया ना, इसका एक अपना अलग ही फ्लेवर ऐड होता है इस recipe में। अब मैंने यहाँ पे कढ़ाई गरम किया है, इसमें मैं डाल रही हूँ सरसों का तेल, दो से तीन बड़े चम्मच। बिल्कुल धुएंदार गरम करना है तेल को। तेल गरम होते ही मैं इसमें डाल दूँगी आधा छोटा चम्मच सौंफ और साथ साथ आठ से दस कड़ी पत्ते ऐड करेंगे। साथ में मैं यहाँ पे हरी मिर्ची ऐड करूँगी बीच से कट करके दो से तीन। इन सबको हल्का सा फ्राई करना है ताकि इनका फ्लेवर तेल में आ जाए। बढ़िया से भुन गए हैं। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक बड़े साइज़ का प्याज, बिल्कुल बारीक कट करके डाल दिया है मैंने। प्याज को हमें लगभग तीन से चार मिनट फ्राई करना है ताकि प्याज का कलर चेंज हो जाए और प्याज हमारा हल्का सा भुन जाए। थोड़ा सा भुन जाने के बाद अब मैं यहाँ पे ऐड करूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। तो मैंने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है कूट करके। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है इस तरीके से कूट करके आप डालें। एक मिनट थोड़ा सा फ्राई करेंगे।
प्याज, अदरक और लहसुन तीनों ही हल्का सा भुन गया है, अच्छी सी खुशबू आ रही है। बस अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। मैंने यहाँ पे दो टमाटर लिया है, ऐसे पतला पतला लंबा लंबा कट कर लिया है, इसको हमें फ्राई करना है। तो टमाटर डालते साथ ही मैं हमेशा नमक ऐड करती हूँ, तो स्वाद अनुसार नमक यहीं डाल देंगे और साथ में डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और जो मसाला हमने तैयार करके रखा था उसे सारा डाल देंगे। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च। इसमें तीखापन बिल्कुल नहीं आएगा, लेकिन हमारी सब्ज़ी को ना बहुत ही बढ़िया सा कलर देगा ये। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो बिना डालकर भी इसको बना सकते हैं। अब अच्छी तरीके से हमें मसालों को फ्राई करना है, टमाटर के साथ साथ पका लेना है। तो थोड़ा सा मिक्स कर दिया है बस। अब हम इसको ढककर पकाएंगे लो फ्लेम पर, ताकि टमाटर और ये मसाले अच्छी तरीके से पक सके, सॉफ्ट हो सके। तो दो तीन मिनट के लिए ढक देंगे बस। अब हम इसको चेक करेंगे दो तीन मिनट के बाद। यहाँ पे टमाटर हल्के से सॉफ्ट लग रहे हैं, लेकिन पूरी तरीके से अभी भी पके नहीं है और मसाला भी हल्का सा भुन गया है, लेकिन पूरी तरीके से पका नहीं है टमाटर के साथ। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगी, मैं यहाँ पे थोड़ा सा पानी का छींटा डालूंगी, लगभग छींटा मतलब तीन से चार बड़े चम्मच पानी डाल देंगे, आधी छोटी कटोरी, और बढ़िया से मसालों को तीन से चार मिनट पकने देना है ताकि अच्छा सा फ्लेवर ऐड हो सके। तो थोड़ा सा ढक देते हैं पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर। बीच में खोल कर इसको एक बार ज़रूर चला दें। तो टोटल पाँच मिनट हो गया है, एक बार मैंने चला दिया था। बस अब हम इसको एक बार अच्छे से करेंगे मिक्स। अभी देखिए टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और मसाले भी अच्छे से खुशबू आ रही है मसाले भुनने की। पूरा मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है। बस अब हम इसमें डालेंगे हमारे Prawns को। तो आप चाहे तो Prawns को हल्दी नमक डालकर पहले ही थोड़ा सा फ्राई करके निकाल लें और उसके बाद डालें यहाँ पे, या फिर इस तरीके से भी आप डाल सकते हैं जैसे कि मैं ऐड कर रही हूँ, क्योंकि अब हम करेंगे इसकी भुनाई। तो भुनाई करते करते Prawns जो है ना वैसे ही अच्छी तरीके से पक जाता है। तो मसाले के साथ Prawns को अच्छी तरीके से हम मिक्स कर देंगे बस। और अब हम इसको ढककर पकाएंगे लगभग सात से आठ मिनट मीडियम फ्लेम पर। बीच बीच में खोलकर इसको एक दो बार ज़रूर चला लें, क्योंकि हम मीडियम फ्लेम पर पका रहे हैं, तो ताकि नीचे ये जो है जलने ना लगे। तो जैसे ही आप इसको ढककर पकाएंगे ना तो अपने आप इसमें से पानी रिलीज़ होता है, एक्स्ट्रा पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। देखिए लगभग सात आठ मिनट हो गए, अपने आप काफ़ी सारा पानी रिलीज़ हुआ है और Prawns को पकने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। Prawns बहुत ही जल्दी क्विकली तैयार हो जाती है, पक जाती है। अगर आपको लगे कि Prawns कच्चे हैं या मसाला कच्चा है तो थोड़ा सा ढककर आप और पका लें। तो यहाँ पे लास्ट में मैं डालूंगी आधा छोटा चम्मच गरम मसाला और एक से दो बड़े चम्मच नींबू का जूस। बहुत ही ज़बरदस्त खट्टा खट्टा सा फ्लेवर ऐड होता है, बहुत ही बढ़िया लगता है ये।
तो यहाँ पे नींबू डाल दिया है। अब लास्ट में ही नींबू को डालना है, पहले नहीं डालना है। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ कड़ी पत्ते, थोड़े से दो से तीन इस तरीके से तोड़ कर डाल दे, बढ़िया फ्लेवर आता है। और साथ में जाएगा बारीक कटा हरा धनिया। अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। नींबू के जूस को हमेशा लास्ट में ही ऐड करें, इस चीज़ का ध्यान रखना, वरना कभी-कभी नींबू जो है ना शुरू में डाल देने से कड़वेपन पर आ जाता है। और ये हमारा तैयार है बहुत ही ज़बरदस्त धमाकेदार हॉट एंड Spicy चटपटा Prawns Masala. बहुत ही क्विकली तैयार होती है। गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और लास्ट में थोड़ा सा मैंने हरी मिर्ची इस तरीके से स्लिट करके ऊपर डाल दिया है, बीच से कट करके, बहुत ही ज़बरदस्त लगती है। और ये तैयार है गर्मा गर्म चटपटा, बहुत ही सुपर डिलीशियस बनती है। इसको आप दाल राइस के साथ परोस सकते हैं, रोटी के साथ एंजॉय कर सकते हैं, डोसा के साथ भी बहुत ही ज़बरदस्त लगती है। बहुत ही बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, डिलीशियस बनती है, एकदम मस्त ज़बरदस्त चटपटी, हल्का सा खट्टापन रहता है, बहुत ही तीखी और बहुत ही मज़ेदार recipe है। दोस्तों आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको seafood पसंद है, स्पेशली Prawns, तो आप इसको ज़रूर ट्राई करना। और recipe अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर ज़रूर करना।